Hello guys, welcome back to my channel VGYAN SCIENCE ACADEMY, जहाँ पे हम लोग सभी एजुकेशन update के बारे में बात करते हैं। तो गाइस, उदय सामंत सर ने अभी एक पोस्ट किया है, जिसने जे जो पोस्ट में उन्होंने केरला के बारे में बताया है कि कैसे ऑलमोस्ट 600 parents के ऊपर गवर्नमेंट ने सोशल डिस्टेंस फॉलो न करने के वजह से केस किया। तो हम लोग देखते हैं पूरा आर्टिकल क्या है। इंजीनियरिंग एंड मेडिकल दोनों भी student के लिए important है गाइस। केंद्र सरकार अजून कसली वाट बघते? हा परीक्षेचा जीवघेणा खेळ कशासाठी? कर्नाटक सरकारने घेतलेल्या अभियांत्रिकी पूर्व परीक्षेत विद्यार्थ्यांना कोरोनाची लागण झाली आहे. असे असताना सरकारने सहाशे मुलांच्या पालकांवर सोशल डिस्टन्सिंग न पाळल्याच्या दावाखाली गुन्हे दाखल करण्याचा निर्णय घेतला आहे. या प्रकारात केंद्र सरकार लक्ष घालून देशाच्या भावी पिढीला आरोग्याच्या दृष्टीने न्याय मिळवून देणार आहे की नाही? तो यहाँ पे देखिए, गवर्नमेंट ने एग्ज़ाम अरेंज किया, ठीक है, ऑफलाइन एग्ज़ाम अरेंज किया। अभी ऑफलाइन एग्ज़ाम अरेंज करने के बाद बहुत सारे student गए एग्ज़ाम देने। एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम तो student देंगे ही देंगे। तो एग्ज़ाम देने के लिए student गए और स-, बहुत सारे student कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं और इस सिचुएशन का ब्लेम parents के ऊपर डाला गया है और parents के ऊपर ही उन्होंने केस फाइल किया है कि parents ने सोशल डिस्टेंसिंग का, अ, फाइल नहीं किया है, ठीक है। तो parents ने सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो नहीं किया, बट यहाँ पे एग्ज़ाम लेना क्या इतना important था? Student के जान से important है। अभी मेडिकल के भी बहुत सारे एग्ज़ाम पोस्टपोन हो चुके हैं, लेकिन फाइनल ईयर के एग्ज़ाम के बारे में क्या? ये चीज़ फाइनल ईयर के student के साथ भी हो सकती है। ये चीज़ जितने भी कॉमर्स वगैरह के जितने भी student है फाइनल ईयर के, उन सभी के साथ हो सकती है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को इसमें ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे यहाँ पे कंप्लीट आर्टिकल है। परीक्षा देणाऱ्या विद्यार्थ्यांना कोरोना, सहाशे जणांच्या पालकांविरुद्ध गुन्हा दाखल। कोरोना व्हायरसच्या पार्श्वभूमीवर राज्यात अंतिम वर्ष परीक्षा रद्द करण्यात आल्या आहेत. आता अंतिम वर्षाच्या परीक्षा घ्याव्यात की नाही याबाबत वादविवाद सुरू आहे. तो जैसे कि पता है सभी एग्ज़ाम कैंसिल हो चुके हैं, जितने भी मेडिकल के भी एग्ज़ाम है बहुत सारे पोस्टपोन हो चुके हैं, लेकिन अभी फाइनल ईयर का क्या एग्ज़ाम लेना है या नहीं लेना है उसका अभी तक डिसीजन नहीं हुआ। दरम्यान केरळमध्ये घेण्यात आलेल्या अभियांत्रिकी आणि वैद्यकीय प्रवेशपूर्व परीक्षेत काही विद्यार्थ्यांना कोरोनाची लागण झाल्याचे समोर आले आहे. या प्रकरणी सोशल डिस्टन्सिंग नियमाचा भंग केल्यामुळे सहाशे विद्यार्थ्यांच्या पालकांवरच गुन्हे दाखल केले. ठीक है, तो गवर्नमेंट ने एग्ज़ाम लिया, एग्ज़ाम के लिए student गए, student पॉजिटिव बने उसमें से कुछ, और ऑलमोस्ट 600 parents के ऊपर सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो न करने के वजह से केस फाइल हुआ है। तो इसमें गलती क्या student का है, क्या parents का है, या फिर गवर्नमेंट का है जिसने एग्ज़ाम अरेंज किया उनका है? तो ऑब्वियसली जो एग्ज़ाम अरेंज करते हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट है, उन्हीं का गलती है यहाँ पे।
लोकसत्ताने दिलेल्या बातमीनुसार केरळच्या वलितापुरम अभियांत्रिकी, आर्किटेक्चर आणि वैद्यकीय शिक्षण प्रवेशपूर्व परीक्षा घेण्यात आल्या। तो आर्किटेक्चर का भी एग्ज़ाम हुआ था, टेक्निकल मतलब इंजीनियरिंग का भी हुआ था और मेडिकल का भी एंट्रेंस हुआ था। या परीक्षेला उपस्थित एका सतरा वर्षीय विद्यार्थ्याचा कोरोना अहवाल बुधवारी बावीस जुलै रोजी पॉझिटिव्ह आला। ठीक है, तो सेवेंटीन ईयर का स्टूडेंट था जिसका पॉजिटिव आ गया था रिपोर्ट। तत्पूर्वी एकवीस जुलैला सुद्धा दोन विद्यार्थ्यांचा अहवाल पॉजिटिव आला होता। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो तीन या चार स्टूडेंट का पॉजिटिव रिपोर्ट आ गया था। अभी बाकी के स्टूडेंट के बारे में यहाँ पे जानकारी नहीं है कि कितने स्टूडेंट का पॉजिटिव आया था। तो ऐसे में हालत बहुत ख़राब है। जितने भी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, जितने भी ए टी के टी वाले स्टूडेंट हैं, सभी का एग्ज़ाम कैंसिल ही करना चाहिए। त्यामुळे केरळ विद पोलिसांनी थेट परीक्षेला बसलेल्या सहाशे विद्यार्थ्यांच्या पालकांविरोधात गुन्हे दाखल केले आहे। त्यांनी सोशल डिस्टन्सिंगच्या नियमाचे उल्लंघन केल्याचे पोलीस यांनी म्हटले आहे। ठीक है, तो parents के ऊपर कंप्लीट ब्लेम डाला गया है। अगर मेडिकल के स्टूडेंट ऐसे अगर एग्ज़ाम देते हैं और उनके parents के ऊपर भी ऐसे गुन्हे दाखिल होंगे क्या, ये बड़ा यहाँ पे क्वेश्चन आता है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, उनको भी समझना चाहिए कि अपने parents के ऊपर भी ऐसा केस फाइल हो सकता है, तो parents को भी थोड़ा सोचना पड़ेगा। तो गाइस इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ये important नोटिस है।